नमस्कार दोस्तों, अगर आप एक्सेल में कैलेंडर बनाना चाहते हैं और मैं कहूं कि इसे कुछ ही सेकंड्स लगेंगे तो ये कैसे पॉसिबल है, तो आइए इस वीडियो में हम देखते हैं कि अगर एक्सेल में कैलेंडर बनाना है वो भी कुछ ही सेकंड में, तो हम कैसे बनाएंगे। तो उसके लिए आपको एक्सेल ओपन करना होगा। ओपन करने के बाद आपको न्यू जो बटन है उस पर क्लिक करना होगा। क्लिक करने के बाद आपको search for online template bar पर जाना होगा और वहाँ पे टाइप करना होगा कैलेंडर और एंटर मारना होगा। जैसे ही आप इंटर मारेंगे तो कैलेंडर के कुछ टेम्पलेट्स आ जाएंगे। आपको जो भी टेम्पलेट चाहिए उसे जस्ट एक क्लिक कीजिए। क्लिक करने के बाद क्रिएट बटन मिलेगा, उसे क्लिक कीजिए। क्लिक करने के बाद देखिए एक कैलेंडर जो है आ गया और ये कौन से मंथ का कैलेंडर है, ये है जनवरी 2022 का। अगर आपको फेब का चाहिए तो ये देखिए यहाँ पे शीट है, फरवरी पे क्लिक कीजिए। अगर आपको मार्च का चाहिए तो मार्च पे क्लिक कीजिए। तो इस तरह से जैन से लेकर दिसंबर तक का जो कैलेंडर है यहाँ पर आपको दिख रहा है। अब इसे सेव करना है तो आप कैसे सेव करेंगे, फाइल पे जाइए और सेव बटन पर क्लिक कीजिए। आपका जो भी फोल्डर होगा उस फोल्डर में जाके आपको फाइल का नाम देना है, जो भी आपको नाम देना है आप सेव कर, नाम दे के सेव कर सकते हैं। तो इस तरीके से आप एक कैलेंडर का टेम्पलेट डाउनलोड करके उसे अपने कंप्यूटर में सेव कर सकते हैं। चलिए आइए एक दूसरा जो तरह का अगर कैलेंडर डाउनलोड करना है तो कैसे डाउनलोड करेंगे, फिर से वही ऑप्शन पर जाना होगा आपको, फाइल ऑप्शन पर जाना है, न्यू ऑप्शन पर जाना है और यहाँ पे सर्च फॉर टेम्पलेट कैलेंडर आपको टाइप करना है और इंटर बटन पे क्लिक करना होगा। अब इसमें से हम कोई दूसरा टेम्पलेट ले लेते हैं। सपोज मैंने ये वाला टेम्पलेट जो है वो चूज़ किया। जैसे ही चूज़ किया वैसे ही क्रिएट बटन आएगा, आप क्रिएट बटन पर क्लिक कीजिए। तो हमने ये दूसरे तरह के कैलेंडर का टेम्पलेट डाउनलोड कर लिया है। अब इसमें शीट्स नहीं है, देखिए एक ही शीट है, एक ही शीट के अंदर सारे मंथ्स आ जाएंगे। यहाँ पे ईयर कौन सा है, 2022। अगर आपको मंथ चेंज करना है तो यहाँ पे क्लिक कीजिए, यहाँ पे एक एरो दिखेगा उस पर क्लिक कीजिए। अगर आपको फरवरी का देखना है तो फरवरी पे क्लिक कीजिए, तो फरवरी के जो कैलेंडर है वो आपके सामने रहेंगे। अगर मई का को कैलेंडर देखना है तो आपको मई पर क्लिक करना होगा, तो मई मंथ का जो कैलेंडर है आपके सामने है। तो इस तरीके से हम एक्सेल के अंदर कैलेंडर कुछ ही सेकंड्स में बना सकते हैं और इसे अपने कंप्यूटर में सेव कर सकते हैं। तो इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में।